नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज बात करेंगे कि किस तरीके से पेट्रोल में जो आग लगा हुआ है उससे अमीरों को फायदा होता है। कैसे होता है? सबसे पहले बात करते हैं कि पेट्रोल डीजल के दाम क्यों बढ़े हुए हैं। पेट्रोल डीजल के दाम इसलिए बढ़े हुए हैं क्योंकि सरकार, केंद्र सरकार और स्टेट सरकार, राज्य सरकार, अगर मैं सिर्फ दिल्ली का ले लूं तो दोनों मिला के एक सौ सैंतालीस प्रतिशत टैक्स लेती है ये दो सरकारें। एक सौ सैंतालीस प्रतिशत जो पेट्रोल जो बेचा जाता है डीलर को, उस पर एक सौ सैंतालीस प्रतिशत के आसपास टैक्स बैठता है पेट्रोल पर दिल्ली में। कुछ राज्य हैं जहां पर वो उससे इससे भी ज्यादा बैठता है क्योंकि वैट स्टेट का ज्यादा है किसी किसी राज्यों में। खैर, इसके कारण क्या हुआ है? इसके कारण ये हुआ है कि देश में जो जिसको हम महंगाई दर कहते हैं, महंगाई दर मई में बिल्कुल आसमान छू रहा है, जिसको होलसेल प्राइस इंडेक्स कहा जाता है। यानी कि जब आप किसी होलसेल मार्केट में जाकर चीज़ें खरीदते हैं, होलसेल प्राइस इंडेक्स यानी होलसेल महंगाई दर तेरह परसेंट पहुंच चुकी है मई में। और जो आप पास के दुकान से खरीदते हैं, जिसको हम रिटेल यानी कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कहते हैं, रिटेल इन्फ्लेशन, रिटेल महंगाई चला गया है छः परसेंट के पार, छः दशमलव तीन परसेंट। और इसका सबसे बड़ा कारण होलसेल प्राइस इंडेक्स का ऊपर जाने का है कि पेट्रोल डीजल के दाम जिस तरीके से ऊपर गए। मई में पिछले मई की तुलना में इक्यासी प्रतिशत पेट्रोल डीजल के दाम बढ़े हैं और ये सबसे बड़ा कारण है कि हमारे देश में महंगाई दर इस तरीके से बढ़ा है। और महंगाई दर किस समय बढ़ रहा है? जिस समय लोगों के पास में पैसे नहीं हैं, लोगों का इनकम कम हो रहा है, कहीं पे नौकरी जा रही है तो कहीं पे पे कट हो रहा है। इस टाइम पे महंगाई बढ़ना मतलब हाथ में पैसा और भी कमाना, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, यही हो रहा है इस वक्त। नॉर्मल टाइम में क्या होता है, जब देश में इस तरीके की मंदी, एक महामंदी छाई हुई है, सरकार को क्या करना चाहिए था? पेट्रोल डीजल जो कि हर एक चीज में लगता है, इसको सरकार को चाहिए था सस्ते में देना, है ना। अब सरकार क्या कर रही है, इसको बढ़ा रही है, इस पर टैक्स लगातार बढ़ा रही है। क्यों बढ़ा रही है? क्योंकि सरकार के पास पैसे नहीं है खर्च करने के। अगर सरकार खर्च करना चाहती है बजट के लिए तो सरकार के हाथ में पैसे नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि लगातार कॉर्पोरेट सेक्टर को छूट मिल रहा है, जो सेठ लोग हैं, सूट बूट वाले लोग हैं, उनको छूट मिल रहा है। आप ये ग्राफ देखिए, इस ग्राफ में आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि दो हज़ार दस साल से, दो हज़ार ग्यारह बारह से अगर मैं लूं और आज जो आया है, दस सालों से लगातार कॉर्पोरेट टैक्स का शेयर टोटल कुल शेयर में टैक्स में लगातार गिरता रहा है। कहां 36 प्रतिशत के आसपास था, आज वो गिरकर तेईस प्रतिशत पे पिछले साल उतर आया, बीस इक्कीस में तेईस प्रतिशत पर उतर आया। और Income tax का शेयर जो कि 18 प्रतिशत के आसपास था वो बढ़कर 23 प्रतिशत को क्रॉस कर गया है। ठीक है, यानी Income tax का शेयर ज्यादा हो गया है कॉर्पोरेट टैक्स। ये है जो लोग हम देते हैं। खैर Income tax तो अमीर लोग ज़्यादा देते हैं, ये सही है, जो मिडिल क्लास इनकम लोग हैं वो देते हैं, जो गरीब तबके के लोग हैं उनको छूता नहीं है, इसलिए Income tax एक अच्छी बात है। Income tax डायरेक्ट टैक्स जिसको कहा जाता है वो लिया जाए तो अच्छी बात है, उससे गरीबों को फायदा होता है। लेकिन कॉर्पोरेट टैक्स कम होने से सिर्फ कॉर्पोरेट को ही फायदा होता है, क्योंकि वो हमको ये पास ऑन नहीं करते हैं। पिछले साल जिस तरीके से कॉर्पोरेट टैक्स गिरा है उसी तरीके से कॉर्पोरेट प्रॉफिट रिकॉर्ड लेवल पर गया है। एक और इस ग्राफ पर आप लाइन देखेंगे तो इस लाइन में एक और चीज आपको दिखेगा। इस लाइन में आपको दिखेगा कि किस तरीके से कॉर्पोरेट टैक्स के गिरने के साथ साथ जिसको इनडायरेक्ट टैक्स किया जाता है, excise duty, custom duty, GST, जो हम कोई भी चीज खरीदने पर देते हैं वो लगातार बढ़ा है। कहां पर वो 45 प्रतिशत के आसपास था दस साल पहले, आज वो 50 प्रतिशत से ज्यादा हो गया है, यानी आधे से ज्यादा हर कोई टैक्स दे रहा है। कोई भी चीज जो लोग खरीदते हैं वो इस पर टैक्स दे रहे हैं। अब जब ऐसा हाल हो रहा है तो क्या होगा, सरकार के पास एक ही जगह है टैक्स लेने की, क्योंकि उस पर लोग खर्चा करेंगे। कोई भी कंपनी वो खर्चा करेगा, कोई भी, वो है पेट्रोल डीजल। आने जाने का तो आपको कहीं काम पे तो आना जाना है ही, तो पेट्रोल डीजल पर जो टैक्स है इसको हम कैलकुलेट करके आपको अगर बताएं तो ये पेट्रोल डीजल के टैक्स का जो लेवल है वो लगातार बढ़ता रहा है पिछले कुछ सालों में। कुल जो टैक्स रेवेन्यू है सरकार का, उसमें पेट्रोल डीजल का जो शेयर है वो लगातार बढ़ता रहा है, उसी रेट पे बढ़ रहा है जिस रेट से कॉर्पोरेट टैक्स कम हो रहा है। कॉर्पोरेट टैक्स तेईस परसेंट के आसपास आ गया है कुल टैक्स रेवेन्यू का, और आप देखिए कि जो पेट्रोल डीजल का कंट्रीब्यूशन है वो बीस परसेंट के आसपास आ गया। मतलब सीधा खर्चा जो हम लोग कर रहे हैं, आम आदमी कर रहा है पेट्रोल डीजल पर, उसका सीधा फायदा सेठ लोगों को जा रहा है, कॉर्पोरेट को जा रहा है। इसका एक उपाय आराम से था, वो रास्ता क्या था कि आप लोन लीजिए, राजकोषीय घाटा, फिस्कल डेफिसिट को बढ़ाइए, लोन लीजिए और वो खर्च कीजिए गरीब लोगों पर, आम जनता पर खर्च कीजिए। लोगों से ही टैक्स लेकर उन पर मत दीजिए, क्योंकि इससे क्या फायदा हो रहा है, आप लोगों से टैक्स ले रहे हैं, आम जनता से टैक्स ले रहे हैं, जीएसटी पर ज्यादा ले रहे हैं, पेट्रोल डीजल पर ज्यादा ले रहे हैं, और किसका वॉलेट भारी हो रहा है, किसका बैंक बैलेंस बढ़ रहा है, सेठ लोगों का, पूंजीपतियों का, कॉर्पोरेट का, उनका फायदा हो रहा है।
आप कर सकते थे कि खर्चा कीजिए सीधा, उससे भी, उससे कॉर्पोरेट को कोई नुकसान नहीं होता। आप अगर लोन लेकर खर्चा करती सरकार तो कॉर्पोरेट को कोई नुकसान नहीं होता, कॉर्पोरेट का प्रॉफिट वही का वही रहता। हाँ, लेकिन आम आदमी के हाथ में पैसा जाता, ये उनको पेट्रोल डीजल पर खर्च करके सरकार को देना नहीं पड़ता। और सरकार ये भी कर सकती थी कि जो सबसे अमीर है उन पर वेल्थ टैक्स बढ़ा सकती थी। आप देखिए कि हमारे देश में जो सबसे अमीर लोग हैं उनका जो कुल संपत्ति है वो बहुत बढ़ गया कोविड में, उनको बहुत फायदा हुआ है। उनसे कुछ पैसे लेके गरीब पर, आम आदमी पर खर्च कर सकती थी सरकार। सरकार ने नहीं किया। सरकार Income tax का टॉप ब्रैकेट बढ़ा चुकी है, सरकार कॉर्पोरेट टैक्स बढ़ा सकती थी क्योंकि प्रॉफिट इतना ज्यादा है, लेकिन सरकार ने नहीं किया। सरकार खर्चा कर रही है तो आम आदमी से पैसे उठाकर खर्चा कर रही है और फायदा हो रहा है किसका? अमीर आदमी का। आज का एपिसोड यहीं तक।